नमस्कार दोस्तों, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 21 अगस्त 2022 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू समाचार पत्र से संबंधित प्रमुख आलेखों को आधार बनाकर हम चर्चा करेंगे। इसी के साथ साथ हमारी चर्चा के आधार पर जो भी संबंधित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्न होंगे उनकी उत्तर संरचना की भी हम चर्चा करेंगे। आज के अपने सत्र को प्रारंभ करने से पहले हम सत्र के विषय देख लेते हैं। हमारा पहला विषय है कश्मीर मतदाता सूची। जम्मू कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश के रूप में विधानसभा की स्थिति है और वहां पर आगामी चुनाव के लिए प्रमुख रूप से जो मतदाता सूची है उसके नवीन रूप को तैयार किया जा रहा है, उसी संदर्भ में हम प्रमुख रूप से चर्चा करेंगे। दूसरा हमारा विषय रोहिंग्या पर भारत की नीति के संदर्भ में है। यहाँ पर दिल्ली में रोहिंग्या लोगों को अलग से बसाने की जो स्थितियां हैं उसके कारण जो विवाद उत्पन्न हुआ है उसके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। प्राकृतिक आपदाओं की चपेट में हिमाचल, प्रमुख रूप से हिमाचल प्रदेश में जिस तरह से प्राकृतिक आपदाएं बढ़ी हैं और उसका प्रमुख रूप से कारण आधुनिक जो विकास की स्थितियां हैं उसको एक तरह से उत्तरदायी रूप में माना जाता है। चौथे विषय में हम हानिकारक पोषक तत्वों की पहचान करने में सबसे प्रभावी जो चेतावनी लेवल का तंत्र होता है उसे माना गया है, क्योंकि आप ध्यान रखें भारत में प्रस्तावित था कि जो एक तरह से स्टार रेटिंग होती है वो दिया जाएगा खाद्य पदार्थों पर भी। जैसे आप अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों पर देखते हैं स्टार रेटिंग दी जाती है, उसी तरह से खाद्य पदार्थों पर भी बात की जा रही थी। लेकिन माना जा रहा है कि जो भी पोषक तत्वों की पहचान करने के लिए हम एक चेतावनी वाला लेबल लगाते हैं खाद्य पदार्थों के पैकेट पर, वह ज़्यादा एक तरह से प्रभावी है और इसी संदर्भ में आलेख में चर्चा की गई है। अगला हमारा आलेख जागरूकता से बढ़ी कोर्ट की भूमिका, किस तरह से जागरूकता के कारण लोग कोर्ट में ज़्यादा पहुंच रहे हैं और अपने विवादों को न्यायालय के माध्यम से हल कराने का प्रयास कर रहे हैं। और इसका प्रमुख रूप से प्रभाव यह है कि भारत में जो मामले न्यायिक रूप में लंबित हैं उनकी संख्या 4 करोड़ से ऊपर पहुंची है। तो हम यहाँ पर देखेंगे किस तरह से जो लंबित मामले हैं उनको घटाने का काम किया जा सकता है। आज का अंतिम आलेख होगा संघवाद न्यायपालिका पर भी लागू होता है। यहाँ पर उच्च न्यायालय के एक निर्णय के माध्यम से इस तथ्य को सिद्ध किया गया है। और अंत में हमारी चर्चा के आधार पर मुख्य परीक्षा के जो संबंधित अभ्यास प्रश्न होंगे उनकी उत्तर संरचना की हम चर्चा करेंगे। आज के पहले विषय को हम देखते हैं कश्मीर वोटर्स लिस्ट। 2019 में जिस तरह से जम्मू कश्मीर की स्थिति को परिवर्तित किया गया, तो जम्मू कश्मीर वर्तमान में एक अलग से केंद्र शासित प्रदेश के रूप में है और यहाँ पर विधानसभा चुनाव जल्द प्रस्तावित है और इस रूप में यहाँ पर जो वोटर लिस्ट है उसमें भी नए रूप में परिवर्तन किए जा रहे हैं। इसी संदर्भ में प्रमुख रूप से आलेख में चर्चा है। जब हम मतदाता सूची के संशोधन की बात करते हैं तो इसकी आवश्यकता क्यों है? अगर हम 2019 के जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम की बात करें तो इसके अंतर्गत प्रमुख रूप से जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग एक तरह से इस वर्ष के शुरुआत में अपनी रिपोर्ट एक तरह से दे चुका है और रिपोर्ट में जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में 7 नए विधानसभा क्षेत्रों की बात की गई है, जिसमें 6 जम्मू डिवीजन में और 1 कश्मीर में है। अगर हम चुनाव आयोग की बात करें तो उनका यह मानना है कि परिसीमन आयोग की सिफारिश के बाद जिस तरह से विधानसभाओं में परिवर्तन की स्थिति दिख रही है, नए प्रकार से मतदाता सूची को जारी करने की आवश्यकता है। और अगर हम देखें तो वर्तमान में कश्मीर में सैंतालीस के मुकाबले तिरालीस अब सीटें होंगी। इसी के साथ साथ आप ध्यान रखें, जब परिसीमन की स्थिति बनती है तो निर्वाचन क्षेत्रों में एक तरह से नई स्थितियां आती हैं। यानी हो सकता है कि दो अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्र उनको सम्मिलित करके एक नए निर्वाचन क्षेत्र या इसमें से हो सकता है तीन निर्वाचन क्षेत्र बना दिए जाएं। तो अगर ऐसी स्थिति होगी तो मतदाता सूची को लेकर परिवर्तन आवश्यक हो जाता है और यही काम जम्मू कश्मीर में प्रमुख रूप से किया जा रहा है। और हम ध्यान रखें, 2014 के अंतिम विधानसभा चुनाव के बाद नवीन परिस्थितियों में जो चुनाव होने वाले हैं, इसके लिए मतदाता सूची की बिल्कुल आवश्यकता है। यहाँ पर चुनाव आयोग के द्वारा स्पष्ट रूप से यह कहा गया है कि 1 अक्टूबर 2022 को या उसके पहले जो भी 18 वर्ष की आयु जम्मू कश्मीर में प्राप्त कर चुका है, उस व्यक्ति को नई मतदाता सूची में शामिल किया जाएगा और अंतिम मतदाता सूची 25 नवंबर को प्रकाशित की जाएगी। वर्तमान में जो मतदाता सूची है जम्मू कश्मीर की, उसको 20 मई 2022 से प्रभावी केंद्रीय कानून मंत्रालय द्वारा लागू परिसीमन आयोग की जो रिपोर्ट है, जो उसका अंतिम आदेश है, उसके अनुसार कुछ परिवर्तित किया जा रहा है। यानी मतदाता सूची जो पुरानी है उसमें जो भी विधानसभा नए रूप में सीमांकित किए गए हैं परिसीमन आयोग के द्वारा, उसके अनुसार एक तरह से परिवर्तन किए जा रहे हैं। तो ये परिवर्तन करने की स्थितियां प्रमुख रूप से परिसीमन आयोग की जो सिफारिशें हैं उस आधार पर बन रही हैं और यह मतदाता सूची में परिवर्तन को भी एक तरह से बना रहा है। अगर हम जम्मू कश्मीर के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की बात करें, मुख्य निर्वाचन अधिकारी की, तो उनकी तरफ से कुछ प्रमुख घोषणाएं की गई हैं। उनकी तरफ से यह कहा गया है कि जम्मू कश्मीर में मतदाता बनने के लिए किसी व्यक्ति के पास जम्मू कश्मीर का अधिवास प्रमाण पत्र होना आवश्यक नहीं है। 2019 से पहले की स्थितियों में यह एक आवश्यकता थी। यहाँ पर मुख्य निर्वाचन अधिकारी के द्वारा यह भी कहा गया है कि एक कर्मचारी, छात्र, मजदूर या बाहर का कोई व्यक्ति जो सामान्य रूप से जम्मू कश्मीर में रहता है, अपना नाम जम्मू कश्मीर की मतदाता सूची में दर्ज करा सकता है। इसी के साथ साथ देश के अलग-अलग हिस्सों से तैनात जो सशस्त्र बल हैं, जो जम्मू कश्मीर में अपनी सेवाएं दे रहे हैं, वो भी एक तरह से मतदाता सूची के रूप में अपने आप को सूचीबद्ध करा सकते हैं। क्योंकि हम ध्यान रखें, जब भी सशस्त्र बलों को शांति केंद्र में, यानी एक पीस के इलाके में, एक शांति के क्षेत्र में तैनात किया जाता है, उनको यह अधिकार मिल सकता है। जहां तक हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो यह एक शांति का क्षेत्र है जहां पर सशस्त्र बलों को तैनात किया गया है, तो उनको मतदाता सूची में शामिल होने के अधिकार भी मिल जाते हैं। तो इस विकल्प का लाभ भी जो सशस्त्र बल हैं, जो जम्मू कश्मीर में तैनात हैं, वो लाभ उठा सकते हैं। मतदाता सूची को नए रूप में जो बनाया जा रहा है उसमें 25 लाख नए मतदाताओं के नामांकित होने की उम्मीद है। और वर्तमान में अगर हम मतदाता सूची की बात करें जम्मू कश्मीर में तो 76 लाख मतदाता हैं। और जम्मू कश्मीर में अनुमानित रूप में 18 वर्ष से अधिक अगर हम आबादी की बात करें तो ये लगभग 98 लाख है। तो इस रूप में आप देखें नए मतदाताओं की संख्या यहाँ पर बढ़ेगी। अनुच्छेद 370 के जो विशेष प्रावधान हैं उनको 2019 में निरस्त कर दिया गया। और इस रूप में अगर हम देखें तो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और 1951 जम्मू कश्मीर में भी लागू हो गया है। और इस अधिनियम के माध्यम से प्रमुख रूप से अगर हम देखें, किसी भी व्यक्ति को जो जम्मू कश्मीर में एक तरह से रहता है वह जम्मू कश्मीर की मतदाता सूची में अपने आप को पंजीकृत कर सकता है। यहाँ पर एक ही शर्त है कि अगर आप जम्मू कश्मीर में मतदाता के रूप में सूचीबद्ध हो रहे हैं तो किसी अन्य जगह पर अगर आप कहीं पर भी निर्वाचन क्षेत्र में मतदाता सूची में हैं तो वहां से आपको अपना नाम हटाना पड़ेगा। एक यही शर्त है जिसका पालन करके आप अगर जम्मू कश्मीर में रह रहे हैं तो आप वहां की मतदाता सूची में शामिल हो सकते हैं। अगर हम 2019 से पहले की प्रक्रिया देखें कि जम्मू कश्मीर में मतदाता सूची का निर्माण किस रूप में होता था, तो 5 अगस्त 2019 को जब जम्मू कश्मीर के विशेष दर्जे को समाप्त किया गया तो आप देखें उसके पहले की प्रक्रियाओं में अगर हम अनुच्छेद 370 की बात करें तो जम्मू कश्मीर के पास विशेष संवैधानिक शक्तियां थीं। राज्य में विधानसभा मतदाता की जो सूची थी वह जम्मू कश्मीर लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के अधीन तैयार की जाती थी और आप ध्यान रखें उसमें केवल जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासी ही विधानसभा में मतदान करने के लिए पंजीकृत होने के पात्र थे। अगर आपके पास जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासी का प्रमाण पत्र नहीं था तो 5 अगस्त 2019 के पहले अगर जम्मू कश्मीर में चुनाव होते तो आप वहां पर विधानसभा चुनाव में मतदान नहीं कर सकते थे और उसके लिए आप पात्र नहीं थे। इस रूप में हम ध्यान रखें, जम्मू कश्मीर में मतदान का अधिकार प्राप्त करने के लिए स्थायी निवासी प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र दिखाना आवश्यक था। अगर हम 5 अगस्त 2019 के पहले की बात करें तो पश्चिमी पाकिस्तान और पाकिस्तान के पास अवैध रूप में कश्मीर का जो भाग है वहां पर रहने वाले जो व्यक्ति हैं जो दशकों से आकर जम्मू कश्मीर में रह रहे हैं उनको विधानसभा चुनाव में मतदान का अधिकार नहीं था। लेकिन जब जम्मू कश्मीर में संसदीय चुनाव होते थे तो ये लोग मतदान कर सकते थे। इस रूप में अगर हम देखें तो अब स्थितियां परिवर्तित होंगी। अगर आप जम्मू कश्मीर में हैं तो आप वहां पर अपना नाम वहां की मतदाता सूची में शामिल कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि भारत के किसी अन्य राज्य में अगर आप मतदाता सूची में शामिल हैं तो वहां से अपना नाम हटा लें। 5 अगस्त 2019 के बाद जम्मू कश्मीर की जो स्थिति है उसमें अगर हम देखें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण एक कड़ी है कि जो वहां पर निवास कर रहे हैं उनको मतदान के अधिकार एक तरह से दिए जाएंगे। लेकिन अगर हम देखें तो ये विवादित है क्योंकि जो भी प्रमुख रूप से क्षेत्रीय दल हैं जम्मू कश्मीर में, जैसे अगर हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें या पीडीपी की बात करें, उनका ये कहना है कि इसके माध्यम से जो मतदाताओं की स्थितियां हैं उनमें जम्मू कश्मीर में बड़ा परिवर्तन किया जाएगा। तो इसके संदर्भ में आगे प्रक्रिया देखी जाएंगी किस रूप में यह प्रभाव एक तरह से जम्मू कश्मीर की विधानसभा की स्थितियों में डालेगा। जम्मू कश्मीर में मतदाता सूची के संदर्भ में जो हमने चर्चा करी, यह आलेख प्रश्न संख्या 11 पर है और सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में इसे आप राज व्यवस्था से संबंधित कर सकते हैं। आज का दूसरा आलेख हम देखते हैं, what is India's policy on Rohingya.
अगर हम इस आलेख की बात करें तो प्रश्न संख्या 11 पर यह भी है, सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में अंतर्राष्ट्रीय संबंध से और तृतीय प्रश्न पत्र में आप इसे आंतरिक सुरक्षा से जोड़ सकते हैं। जब हम रोहिंग्या शरणार्थियों की बात करते हैं तो केवल भारत ही नहीं, विश्व के अलग अलग देशों में जहां पर भी एक तरह से ये पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं, अपने आप को वहां पर एक शरणार्थी के रूप में स्थापित करने का प्रयास कर रहे हैं, उसको लेकर समस्याएं लगातार बढ़ी हैं। जैसे अगर हम बांग्लादेश की बात करें, म्यांमार से रोहिंग्या शरणार्थी अलग अलग देशों में जो पहुंच रहे हैं, वहां पर स्थितियां उनके लिए किस तरह से अनुकूल हो पाती हैं, उसको लेकर हमेशा विवाद की स्थितियां रही हैं। और भारत भी इससे अछूता नहीं है। भारत में रोहिंग्या जो शरणार्थी के रूप में रह रहे हैं, उनकी स्थितियों को लेकर एक तरह से हमेशा विवाद की स्थितियां रहती हैं और यह विवाद एक तरह से पुनः चर्चा में है। इसका बड़ा कारण यह है कि दिल्ली में रोहिंग्या को जहां पर बसाया गया था वहां पर आग लगने की घटना हुई और अब उनको एक नई जगह पर बसाने का प्रयास किया जा रहा है, तो उसको लेकर प्रमुख रूप से विवाद की स्थितियां बनी हैं। अगर हम वर्तमान में दिल्ली में रोहिंग्या शरणार्थियों के रहने की जगह की बात करें तो प्रमुख रूप से उत्तर प्रदेश से लगा हुआ जो क्षेत्र है कालिंदी कुंज और मदनपुर खादर, वहां पर प्रमुख रूप से ये रहते हैं और ये दिल्ली का एक घना आबादी वाला क्षेत्र है। आधिकारिक तौर पर अगर हम देखें तो 2012 में रोहिंग्या शरणार्थी दिल्ली में इस जगह पर बसाए गए थे और इनकी संख्या 1200 है। और जैसा अभी हमने चर्चा किया कि 13 जून 2021 को जो एक आग लगने की घटना हुई, उसके बाद इनको नई जगह पर बसाने की स्थितियां एक तरह से बन रही हैं। आग लगने की इस दुर्घटना के बाद 29 जुलाई को एक आदेश पारित किया गया जिसमें रोहिंग्या परिवारों को ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो फ्लैट होते हैं वहां पर स्थानांतरित करने का निर्णय लिया गया और इसको एक डिटेंशन सेंटर, एक नजरबंदी केंद्र के रूप में एक तरह से बनाया गया है और यहाँ पर लगातार पुलिस की निगरानी में रोहिंग्या परिवारों को रखा जाएगा। आप ईडब्ल्यूएस फ्लैट के बारे में ध्यान रखें कि जो भी परिवार एक तरह से इनको प्राप्त करते हैं उनकी वार्षिक जो आमदनी है वो 3 लाख रुपए से कम रहती है। और अगर हम ईडब्ल्यूएस फ्लैट के प्रमुख रूप से कारपेट एरिया की बात करें जिसमें इनका निर्माण किया जाता है तो यह 30 स्क्वायर मीटर का होता है। कोई विदेशी भारत में मान लेते हैं पर्यटन के लिए या अगर मान लीजिए कम समय के लिए निवास करने के लिए किसी कारण से रुकता है तो कितने समय तक उसका वीजा उसको अनुमति देता है भारत में रुकने की, उन सारी स्थितियों का जो नियंत्रण है वो विदेशी क्षेत्रीय पंजीकरण कार्यालय के द्वारा किया जाता है, जिसको हम एफ आर आर ओ भी कहते हैं, यानी फॉरेन रीजनल रजिस्ट्रेशन ऑफिस। अगर हम इस कार्यालय की बात करें तो यह भारत सरकार के गृह मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण में काम करता है। रोहिंग्या शरणार्थी अगर भारत में एक तरह से पहुंचे और दिल्ली में एक तरह से बसे हुए हैं तो उसका प्रमुख रूप से कारण क्या रहा है? कारण अगर हम देखें तो म्यांमार का जो पश्चिमी एक तरह से भाग है वहां पर अगर हम देखें तो रखाइन प्रांत है और यहीं पर एक तरह से रोहिंग्या प्रमुख रूप से रहते हैं। जब हम रोहिंग्या जाति समूह की बात करते हैं तो इनमें अधिकांश मुस्लिम हैं। रोहिंग्या व्यक्तियों के द्वारा एक बंगाली डायलेक्ट यानी बंगाली बोली बोली जाती है और प्रमुख रूप से जो भी म्यांमार में सरकार रही है उसने रोहिंग्या लोगों को हमेशा प्रताड़ित किया है। म्यांमार में प्रमुख रूप से अगर हम सैन्य सत्ता की बात करें तो उनके द्वारा रोहिंग्या लोगों पर जो अत्याचार की स्थितियां उसको काफी बढ़ाया गया और यही कारण था कि वो म्यांमार से भागकर अन्य देशों में शरणार्थी के रूप में रहने के लिए विवश हैं।
प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो रोहिंग्या को म्यांमार में एक विदेशी निवासी का दर्जा दिया जाता है और वहां पर उनको पूर्ण रूप से नागरिकता भी प्राप्त नहीं है, उनको सहयोगी नागरिक या एसोसिएट सिटीजन के रूप में वर्गीकृत किया गया है। उनकी यह जो स्थिति है म्यांमार में, जो उनको पूर्ण नागरिक म्यांमार का नहीं बनाती है, उनके खिलाफ हिंसा का बड़ा आधार बनती है। और हिंसा की अगर हम पहली बड़ी स्थिति देखें तो 2012 में शुरू हुई और 2017 में इसको पुनः एक तरह से आगे बढ़ाया गया म्यांमार की सेना के द्वारा। और ऐसी स्थिति में अगर हम देखें तो लाखों की संख्या में जो रोहिंग्या शरणार्थी हैं वो बांग्लादेश में पहुंचे। रोहिंग्या लोगों को म्यांमार छोड़ने पर जब मजबूर किया गया तो पड़ोसी देश उनके लिए प्रमुख आधार थे और उनमें भारत भी एक था। क्योंकि आप ध्यान रखें, जब हम म्यांमार की बात करते हैं तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम ये भारत के राज्य हैं जो म्यांमार के साथ सीमा एक तरह से साझा करते हैं। और पश्चिमी म्यांमार का जो रखाइन प्रांत है वहीं पर प्रमुख रूप से रोहिंग्या रहते हैं। तो इस रूप में आप देखें तो म्यांमार से अगर वो भागकर किसी भी देश में जाना चाहते हैं तो बांग्लादेश के साथ साथ भारत में जाना भी उनके लिए एक बेहतर विकल्प था और इसी कारण बड़ी संख्या में रोहिंग्या शरणार्थी भारत में पहुंचे। 2012 में माना जाता है कि लगभग 5 लाख रोहिंग्या जो शरणार्थी हैं वो सऊदी अरब पहुंचे। तो ऐसा नहीं है कि अपने पड़ोसी देश, अन्य देशों में भी जाकर उन्होंने शरणार्थी के रूप में अपनी स्थितियां बनाई हैं। तो यह म्यांमार में रोहिंग्या की जो कठिन स्थितियां हैं उनको कहीं ना कहीं दर्शाता है। जब हम निर्वासन की बात करते हैं तो इसका सीधा अर्थ है कि कोई भी विदेशी जो भारत में रह रहा है वो कानूनी रूप में एक तरह से रहना चाहिए, यानी जो भी एक तरह से वीजा की स्थिति है उसके अनुसार वो भारत में निवास कर सकता है। लेकिन अगर कानूनी रूप से वीजा के माध्यम से अब उसकी स्थिति रहने के लिए नहीं है तो उसे भारत से बाहर जाना पड़ेगा। और अगर ऐसा नहीं होता है और भारत सरकार के द्वारा किसी व्यक्ति को पहचाना जाता है कि वो विदेशी है लेकिन भारत में कानूनी प्रक्रियाओं से अलग एक तरह से रह रहा है तो उसका निर्वासन या डिपोर्टेशन किया जाता है। गृह मंत्रालय के अनुसार जो भी एक तरह से अवैध रूप में कोई विदेशी भारत में रह रहा है तो उसको हिरासत में लेना और उसको निर्वासित करके उसके मूल देश में वापस भेजना, इसके लिए अलग-अलग कानूनों का उपयोग किया जाता है। जैसे पासपोर्ट अधिनियम 1920 या विदेशी अधिनियम 1946, इनके प्रमुख रूप से प्रावधान यहाँ पर उपयोग किए जाते हैं। कोई भी व्यक्ति अवैध रूप में अप्रवासी के रूप में भारत में अगर रहता है तो उसको पहचानने और मूल देश में उसको निर्वासित करने की जो शक्तियां हैं वो राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भी एक तरह से जो भी इकाइयां हैं उनको दी गई हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये शक्तियां केवल केंद्र सरकार के पास हैं, राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेशों के पास भी ये शक्तियां उपस्थित हैं। भारत में पुलिस के द्वारा किसी विदेशी व्यक्ति को बिना किसी दस्तावेज के अवैध रूप से भारत में रहने की स्थिति में अगर पकड़ा जाता है तो उसे स्थानीय अदालत के समक्ष पेश किया जाता है। और अगर यह आरोप सिद्ध हो जाता है कि बिना किसी वैध कानूनी रूप में वह भारत में रह रहा है तो उसे तीन महीने से लेकर आठ साल तक की कैद हो सकती है। यह जो सजा की अवधि है तीन महीने से लेकर आठ वर्ष, जब यह पूरी हो जाती है तो अदालत एक तरह से निर्वासन या डिपोर्टेशन की प्रक्रिया उसके लिए आदेश जारी करती है और विदेशी व्यक्ति को उसके मूल देश में वापस भेजा जाता है।
विदेशी कैदियों को तब तक हिरासत केंद्रों में या डिटेंशन सेंटर में रखा जाता है जब तक कि मूल देश उन्हें सत्यापित और स्वीकार नहीं कर लेते हैं, क्योंकि किसी भी देश के द्वारा किसी व्यक्ति को अपने यहाँ वापस लेने की जो प्रक्रिया है वो लंबा समय लेती है। तो ऐसी स्थिति में जो विदेशी व्यक्ति है जो भारत में एक तरह से पकड़ा गया है उसको डिटेंशन सेंटर या हिरासत केंद्रों में एक तरह से बंद करके रखा जाता है। जैसा अभी हमने प्रक्रिया देखी, कोई भी विदेशी अगर अवैध रूप में भारत में पाया जाता है तो उसके लिए जो प्रक्रिया है वही एक तरह से रोहिंग्या के लिए भी अपनाई जाएगी, क्योंकि उनको भी एक तरह से आप देखें इन्हीं नियमों के अधीन भारत में बसने या शरणार्थी के रूप में एक तरह से रहने की स्थितियां उसकी अनुमति दी जा रही है। अगर हम पासपोर्ट अधिनियम की बात करें या विदेशी अधिनियम की बात करें, उसी के आधार पर रोहिंग्या की जो स्थिति है उसको भी कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा हल किया जाएगा। और सरकार के द्वारा 8 अगस्त 2017 को अलग-अलग राज्यों को एक तरह से सूचना दी गई कि रोहिंग्या पलायन करके भारत के अलग-अलग राज्यों में पहुंच सकते हैं, क्योंकि आप देखें 2017 में ही म्यांमार में वहां की सरकार के द्वारा रोहिंग्या के ऊपर जो अत्याचार की स्थितियां हैं उसको तेजी से बढ़ाया गया। तो इसके बाद भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ न हो पाए, इसके लिए गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को सचेत किया था। गृह मंत्रालय का मानना है कि भारत में संसाधन एक तरह से सीमित हैं और अगर इस तरह से अन्य देशों से शरणार्थी के रूप में भारत में लोग आते हैं तो वो हमारे सीमित संसाधन पर बोझ तो होगा ही, साथ-साथ सुरक्षा चुनौतियां भी एक तरह से बढ़ती हैं। क्योंकि आप ध्यान रखें इस तरह से जो शरणार्थी भारत में आ रहे हैं उनको सामान्य नागरिक के जो अधिकार हैं वो एक तरह से प्राप्त नहीं होते हैं। तो जब भी आपको सामान्य नागरिक के अधिकार यहाँ पर नहीं मिल रहे हैं, जैसे मान लीजिए सस्ते राशन की बात करें या आसानी से कोई रोजगार करना या किसी भी तरह से सरकारी अन्य योजना का लाभ उठाना, जब आपको ये अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं तो आप कहीं ना कहीं अवैध गतिविधियों में एक तरह से अपने आप को शामिल करते हैं। और ऐसे लोग अगर हम देखें तो आतंकवादी संगठनों के निशाने पर रहते हैं, क्योंकि उनके माध्यम से वो अपनी आतंकवादी गतिविधियों को भारत में संचालित कर सकते हैं। तो इन्हीं सब स्थितियों को आधार बनाकर सरकार ने म्यांमार से जो रोहिंग्या शरणार्थी आ रहे थे उनके लिए अलग-अलग राज्यों में जो स्थितियां हैं उसको कठोरतापूर्वक लागू किया, जिससे कि अवैध रूप में इनकी संख्या वहां पर न बढ़ पाए। भारत में जो भी रोहिंग्या शरणार्थी पहुंचे हुए हैं उनको निर्वासित करने की स्थिति अगर हम देखें तो कुछ हद तक भारत में ये लागू की गई है, लेकिन बड़े पैमाने पर नहीं है। जैसे 2018 में अगर हम देखें तो 7 रोहिंग्या शरणार्थियों को भारत ने म्यांमार में वापस भेजा। यहाँ पर हम ध्यान रखें, यह प्रक्रिया तब हो पाई जब म्यांमार की सरकार ने इन 7 रोहिंग्याओं के लिए एक पहचान का प्रमाण पत्र जारी किया। 2012 में पकड़े जाने के बाद लंबे समय तक ये डिटेंशन केंद्र में थे और आगे चलकर 2016 में म्यांमार दूतावास को अपने देश लौटने की उन्होंने इच्छा व्यक्त की और उन्होंने एक तरह से ये बात कही कि वह स्वैच्छिक रूप से अपने देश म्यांमार वापस जाना चाहते हैं। इसके संदर्भ में अगर हम देखें तो एक संस्था है, एक एनजीओ है, ह्यूमन राइट्स वॉच, उसका ये कहना है कि अक्टूबर 2018 से भारत ने 12 रोहिंग्या शरणार्थियों को म्यांमार निर्वासित करके वापस भेजा है।
और इस संस्था का यह कहना है कि भारत सरकार यह दावा करती है कि वे स्वेच्छा से गए हैं, लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो एक विवाद की स्थिति है कि जो 12 रोहिंग्या शरणार्थी वापस गए हैं, क्योंकि यहाँ पर हम देखें 2018 में हम 7 की बात कर रहे हैं, लेकिन इस संगठन के द्वारा कहा जा रहा है कि 12 रोहिंग्या शरणार्थी म्यांमार वापस गए हैं। वे स्वेच्छा से गए हैं या नहीं गए हैं, इसकी जांच करने के लिए जब भी संयुक्त राष्ट्र संघ के शरणार्थियों के संदर्भ में जो उच्चायुक्त हैं उन्होंने भारत सरकार से अपील करी तो उस अनुरोध को बार-बार अस्वीकार किया गया। तो यहाँ पर ह्यूमन राइट्स वॉच का एक तरह से आरोप यह है कि सरकार ये जो बात कर रही है कि स्वेच्छा से उनको भेजा गया, ऐसा नहीं है, उनको शायद जबरन उनके देश म्यांमार वापस भेजा गया है। तो इस रूप में यह जो निर्वासन की प्रक्रिया है वो थोड़ा विवादित रही। शरणार्थियों के संदर्भ में अगर हम देखें तो भारत में जो प्रक्रिया है वो अंतर्राष्ट्रीय एक तरह से मानक के हिसाब से नहीं है, क्योंकि आप ध्यान रखें शरणार्थियों को लेकर जो अंतर्राष्ट्रीय स्थितियां अलग-अलग कानून के माध्यम से हैं, भारत उसमें शामिल नहीं है, भारत ने उस पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। जैसे अगर हम शरणार्थियों की स्थिति के संदर्भ में 1951 का संयुक्त राष्ट्र संघ के कन्वेंशन की बात करें या अगर हम उन्नीस सौ सड़सठ के प्रोटोकॉल की बात करें शरणार्थियों के संदर्भ में, भारत इसका हस्ताक्षर करता नहीं है। कोई विदेशी एक तरह से भारत में अवैध रूप में अगर पाया जाता है, गिरफ्तार किया जाता है, तो उसके संदर्भ में जो प्रक्रियाएं हैं वह भारत के द्वारा विदेशी अधिनियम 1946, विदेशियों के पंजीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस, पासपोर्ट भारत में प्रवेश अधिनियम 1920 और नागरिकता अधिनियम 1955 के प्रावधान के अनुसार शासित होते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें जो अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन है या प्रोटोकॉल है, भारत उनमें एक तरह से शामिल नहीं है। गृह मंत्रालय के द्वारा संसद को यह सूचित किया गया कि विदेशी नागरिक जो वैध यात्रा दस्तावेज के बिना देश में प्रवेश करते हैं उन्हें अवैध अप्रवासी एक तरह से माना जाता है। और आप ध्यान रखें भारत में वर्तमान में शरणार्थियों पर कोई राष्ट्रीय कानून नहीं है। भारत में विदेशी नागरिकों को लेकर कोई विवाद की स्थिति अगर बनती है तो गृह मंत्रालय के द्वारा एक मानक संचालन प्रक्रिया जारी की जाती है जो शरणार्थी होने का दावा करते हैं उनके लिए, और उस प्रक्रिया के अनुसार ही उन पर एक तरह से जो भी कार्रवाई है वो की जाती है। तो कोई राष्ट्रीय कानून जैसी स्थिति भारत में शरणार्थियों को लेकर नहीं है। हम देखें तो गृह राज्य मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा दिसंबर 2017 में संसद में यह सूचना दी गई थी कि भारत में लगभग चालीस हजार रोहिंग्या शरणार्थी हैं, जिनमें से लगभग सत्तावन सौ जम्मू में और अन्य राज्य जैसे तेलंगाना, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और राजस्थान में बसे हुए हैं। इनमें से अगर हम देखें केवल सोलह हजार संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी के साथ पंजीकृत हैं, यानी सोलह हजार के अलावा जितने बचे रोहिंग्या हैं उन्होंने अवैध रूप से भारत में एक तरह से प्रवेश किया है। और गृह मंत्रालय यह भी कहता है कि रोहिंग्या शरणार्थियों के संदर्भ में अंतिम आंकड़ा उनके पास स्पष्ट रूप में नहीं है कि कितने एक तरह से शरणार्थी ऐसे भारत में हैं, क्योंकि कई ऐसे शरणार्थी भारत में गुप्त रूप में प्रवेश करते हैं। यहाँ पर एक आंकड़ा 2017 का है, जब सीमा सुरक्षा बल के द्वारा यह बताया गया कि बांग्लादेश की सीमा पर सत्तासी रोहिंग्या शरणार्थियों को पकड़ा गया और उनमें से छिहत्तर को वापस बांग्लादेश भेजा गया।
तो इस तरह की स्थितियां दिखा रही हैं कि रोहिंग्या शरणार्थियों को लेकर जो स्थिति है वो भारत में एक तरह से गंभीर हो सकती है, क्योंकि आंकड़े चालीस हजार के आसपास बताए जा रहे हैं। केवल सोलह हजार रजिस्टर्ड हैं जो संयुक्त राष्ट्र की एक शरणार्थी एजेंसी के साथ पंजीकृत हैं। तो जो पंजीकृत नहीं है वो अगर भारत में है तो वो देश की सुरक्षा को लेकर कोई खतरे की स्थिति अगर बनाते हैं तो उसको लेकर कहीं ना कहीं सरकार को काम करना है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि हम एक वैश्विक शक्ति के रूप में अपने आप को स्थापित कर रहे हैं, तो भारत को शरणार्थियों के रूप में जो व्यक्ति भी भारत में पहुंच रहे हैं उनके जो मानवीय पक्ष हैं उन पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। यानी जब तक वो अपने मूल देश म्यांमार नहीं पहुंचते हैं तब तक जिस रूप में भी उनकी सहायता मानवीय आधार पर की जा सकती है वो करने की प्रक्रिया सरकार को करनी चाहिए। और आप देखें दिल्ली में जिस तरह से ईडब्ल्यूएस फ्लैट में उनको बसाने की प्रक्रिया की जा रही है, यह कहीं ना कहीं भारत के जो मानवीय पक्ष है शरणार्थियों को लेकर उसकी स्थितियों को ही दर्शाता है। आज के अगले आलेख को हम देखते हैं, Himachal prone to natural disasters says study. यहाँ पर एक अध्ययन सामने आया है जिसके माध्यम से यह कहा जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश में जो प्राकृतिक आपदाएं हैं उनकी स्थितियां तेजी से बढ़ी हैं और इस तरह का खतरा हिमाचल प्रदेश में लगातार बढ़ने की स्थितियां बन रही हैं। प्रमुख रूप से अगर हम बात करें भूस्खलन, बादल फटना, अचानक आई बाढ़, हिमस्खलन और सूखे के रूप में ये प्रमुख आपदाएं हैं जो हिमाचल प्रदेश में प्रमुख रूप से अनुभव की जा रही हैं। माना यह जा रहा है कि पर्वतीय पर्यावरण पर जो दबाव बढ़ा है उसके कारण भी पर्यावरणीय समस्याएं जैसे भूस्खलन, भूमि अवतलन, वनस्पति को हटाने और मिट्टी के कटाव की स्थितियां बढ़ी हैं। जब हम कहते हैं पर्वतीय पर्यावरण पर दबाव बढ़ा है तो इसका एक प्रमुख कारण अगर हम देखें तो हिमाचल प्रदेश का पर्यटन के लिए एक बड़ा केंद्र होना। और जब हम पर्यटन की बात करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं परिवहन की जो स्थितियां हैं उनको बड़े पैमाने पर विकसित करना है। साथ साथ जो भी एक तरह से कह सकते हैं होटल या रेस्टोरेंट की स्थितियां हैं, यानी अगर हम आवास की बात करें, साथ साथ जो भी भोजन की स्थितियां हैं उनको लेकर स्थितियां हमें कहीं ना कहीं विकसित करनी पड़ती हैं। और जब भी आप इन स्थितियों को विकसित करते हैं आप पर्वतीय क्षेत्रों में एक तरह से विकास की स्थितियों को बनाते हैं। जैसे मान लीजिए पहाड़ों को काटकर एक तरह से जो सड़क मार्ग बनाए जा रहे हैं, तो पहाड़ों में जब भी आप इस तरह से सड़क मार्ग बनाते हैं आप कहीं ना कहीं पहाड़ों में भूस्खलन की स्थितियों को बढ़ावा देते हैं। हिमाचल प्रदेश में विकास के लिए जिस तरह से कृत्रिम रूप में पर्वतीय क्षेत्र में परिवर्तन किए जा रहे हैं, वो चाहे परिवहन को लेकर है, होटल को लेकर, रेस्टोरेंट को लेकर है, इन सारी स्थितियों से ये जो प्राकृतिक आपदाएं हैं इनकी स्थितियां बढ़ी हैं। जब भी हम आर्थिक विकास की स्थितियों की बात करते हैं, अगर हम पर्वतीय क्षेत्र में देखें तो जो भी वहां पर एक तरह से जंगल के क्षेत्र हैं उनको एक तरह से समाप्त करके आप विकास की स्थितियों को बढ़ावा देते हैं। पर्वतीय भागों से अगर जंगल या पेड़ के भाग समाप्त होते हैं तो वहां पर मिट्टी का जो कटाव है या चट्टानों के खिसकने की जो स्थितियां हैं वो बढ़ जाती हैं। अगर हम भारत में देखें तो लगभग अट्ठावन दशमलव तीन छह प्रतिशत भाग है जो भूमि का तीव्र कटाव के साथ में एक तरह से जुड़ा हुआ है।
और इसका अगर हम बड़ा हिस्सा देखें तो यह हिमालय में स्थित है। और जब हम हिमालय के हिस्से की बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश अगर हम देखें तो पश्चिमी हिमालय का ही भाग है। इस रूप में अगर हम देखें तो मिट्टी के कटाव की जो स्थिति है वो हिमाचल प्रदेश में बढ़ी है और इस रूप में भी कहीं ना कहीं स्थितियां वहां पर अनियंत्रित हो रही हैं। आंकड़े कहते हैं कि भारत सरकार के द्वारा जिन अलग-अलग खतरों को प्राकृतिक रूप में एक आपदा के रूप में पहचाना गया है उनकी संख्या 33 है और इसमें से अगर हम देखें तो 25 प्रमुख रूप से हिमाचल प्रदेश में आने की संभावनाएं बनती हैं। तो ये हिमाचल प्रदेश की स्थिति को कहीं ना कहीं प्राकृतिक आपदा के लिए काफी गंभीर बनाता है। इसी के साथ साथ वैश्विक स्तर पर जो जलवायु परिवर्तन का प्रभाव है वह भी हिमालय के क्षेत्रों में तेजी से आगे बढ़ा है और हिमाचल प्रदेश भी इससे अछूता नहीं है। और इसका प्रभाव प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो जो बादल फटने की घटना है उनमें एक तरह से विस्तार होना और साथ साथ अगर हम देखें तो वर्षा का किसी भी क्षेत्र में औसत से बहुत ज्यादा हो जाना या कहीं पर अगर हम देखें तो सूखे जैसी स्थितियों का निर्माण हो जाना, तो ये सारे जो कारण है वो जलवायु परिवर्तन के साथ जुड़े हुए हैं। इसी के साथ साथ हिमाचल प्रदेश में आप देखें तो मानव वन्यजीव संघर्ष भी बढ़ा है। कारण आप पर्यटन को दूर दराज के पर्वतीय क्षेत्रों में विस्तारित कर रहे हैं तो ऐसी स्थिति में मानव वन्यजीव संघर्ष बढ़ेगा। तो ये सब बड़े कारण रहे हैं जो हिमाचल प्रदेश में प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति को विस्तारित कर रहे हैं। अगर हम प्राकृतिक आपदाओं से जान माल की हानि को रोकना चाहते हैं तो हमें एक तरह से आकलन करना पड़ेगा, ऐसा अनुमान लगाना पड़ेगा कि कौन से क्षेत्र हैं जहां पर प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति ज्यादा खराब है। और इसीलिए अगर हम देखें तो हिमाचल प्रदेश पूरे राज्य के लिए एक तरह से संभाव्यता एक मैट्रिक्स बनाने की बात चल रही है जिसको हम वल्नरेबिलिटी मैट्रिक्स कहते हैं। यहाँ पर हिमाचल प्रदेश राज्य के लिए जिस संभावना मैट्रिक्स की एक तरह से बात की जा रही है उसमें प्रमुख रूप से उपयोग ये किया जाएगा कि अलग-अलग जो जिले हैं हिमाचल प्रदेश में वहां पर प्राकृतिक आपदा की स्थिति क्या है उसका प्रमुख रूप से अनुमान लगाया जाएगा। तो ये 0 से 5 जो भारांक किसी भी जिले को दिया जाएगा हिमाचल प्रदेश में, यह भारांक अगर हम देखें तो भूकंप के लिए होगा, भूस्खलन के लिए होगा, एवलांच के लिए यानी हिमस्खलन की बात करें या किसी तरह के औद्योगिक खतरों की बात करें या कंस्ट्रक्शन के साथ यानी अगर किसी तरह का निर्माण हो रहा है तो उससे जो खतरा पर्वतीय क्षेत्र में है या जो घनी जनसंख्या का क्षेत्र है उसका कोई प्रभाव है, तो ये सारे अलग-अलग जो कारक हैं उनके आधार पर प्रमुख रूप से आप देखें तो 0 से 5 का जो भारांक है वो अलग-अलग जिले जो हिमाचल प्रदेश में है उनको दिया जाएगा और उस आधार पर हम अनुमान लगा पाएंगे कि कहां पर किसी भी प्राकृतिक आपदा की स्थिति कितनी गंभीर है। इसी के साथ साथ आप देखें ये जो 0 से 5 का जो भारांक दिया जाएगा जिलों को, उसमें यह भी देखा जाएगा कि अगर किसी भी तरह की जल विद्युत परियोजना को कहीं पर स्थापित किया जाता है, क्योंकि आप जानते हैं जल विद्युत परियोजना से बड़े पैमाने पर पर्वतीय क्षेत्रों में हम एक कृत्रिम स्थिति बनाते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम सड़क निर्माण की बात करें या अगर हम बात करते हैं जो भी उद्योग हिमाचल प्रदेश में स्थापित किए जा रहे हैं, तो इन कारकों को भी देखा जाएगा कि यह भी एक तरह से प्राकृतिक आपदा को बढ़ाने में कितना योगदान कर रहे हैं। 0 से 5 का ये जो भारांक है उसके आधार पर अलग-अलग हिमाचल प्रदेश के जो जिले हैं वहां पर जो स्थितियां एक तरह से बन रही हैं प्राकृतिक आपदाओं की, उनका अनुमान लगाया जा सकता है। जैसे अगर हम भूकंप की बात करें तो कुछ जिले होंगे जहां पर भारांक ज्यादा होगा तो उन्हें उच्च भूकंप भेद्यता श्रेणी में डाला जाएगा। और यहाँ पर अगर हम देखें तो चंबा, कुल्लू, किन्नौर और कांगड़ा और शिमला जिले यहाँ पर प्रमुख रूप से शामिल हैं। जब हम मध्यम और निम्न संवेदनशील जिलों की बात करते हैं तो ऊना, बिलासपुर, सिरमौर और सोलन। साथ साथ अगर हम देखें तो शिमला और लाहौल स्पीति यह निम्न एक तरह से भाग में आ जाते हैं। ये आंकड़े हमें बताएंगे कि जिन जिलों में भूकंप की स्थिति उच्च है वहां पर पर्वतीय क्षेत्रों में ज्यादा विकास की स्थितियां न की जाएं। अगर हम भूस्खलन की स्थिति की बात करें प्रमुख रूप से तो चंबा, कुल्लू, किन्नौर और कांगड़ा और शिमला जो जिले हैं उनके कुछ भाग प्रमुख रूप से उच्च क्षेत्र में माने गए हैं, मतलब यहाँ पर सबसे ज्यादा भूस्खलन की संभावना है। इसके बाद अगर हम देखें तो कांगड़ा, मंडी, बिलासपुर, शिमला, सिरमौर और लाहौल स्पीति जिले मध्यम श्रेणी में आते हैं। इसके विपरीत अगर हम देखें ऊना, हमीरपुर और सोलन यहाँ पर निम्न संवेदनशील क्षेत्र है, यानी यहाँ पर भूस्खलन की संभावनाएं निम्न है। इसी के साथ साथ अगर हम हिमस्खलन की बात करें, एवलांच जैसी स्थितियों की बात करें तो इसमें लाहौल स्पीति और किन्नौर जिले उच्च क्षेत्र में आ जाते हैं। इन जिलों में हिमस्खलन के जो खतरे हैं उससे हमें सावधानी बरतने की आवश्यकता है। साथ साथ अगर हम चंबा, कुल्लू और कांगड़ा और शिमला के कुछ हिस्सों की बात करें तो मध्यम रूप में कमजोर क्षेत्र के रूप में उन्हें हिमस्खलन के साथ जोड़ा गया है। जब हम बाढ़ के खतरों की संवेदनशीलता की बात करते हैं तो उच्च भाग में एक तरह से आ जाता है चंबा, कुल्लू और साथ साथ ऊना और किन्नौर जिलों के कुछ भाग। और जब हम बात करते हैं मध्यम और निम्न श्रेणी में तो लाहौल स्पीति, मंडी, शिमला, कांगड़ा, हमीरपुर, बिलासपुर, सोलन और सिरमौर जैसे जिले आते हैं। तो यहाँ पर अलग-अलग जिलों के संदर्भ में जो भी उच्च, मध्यम या निम्न स्थितियां बताई गई हैं उसी अनुसार हमें एक तरह से विकास की स्थितियां करनी है। तो जब हम विकास की स्थितियों को इस तरह से वैज्ञानिक आधार पर आगे बढ़ाएंगे तो जो भी प्राकृतिक आपदाएं हैं, जैसे अगर हम भूस्खलन की बात करें या बाढ़ की संभावना की बात करें, बादल फटने की घटनाओं की बात करें, उनको रोकने को लेकर जो स्थितियां हैं वो तो बड़े पैमाने पर करना संभव नहीं है, लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें तो जान माल का जो बचाव है वो बड़े पैमाने पर किया जा सकता है और भविष्य में ये स्थितियां ना बने उसके लिए प्रयास हो सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो पर्वतीय क्षेत्रों में जो वनों की स्थिति है उसको मजबूत करना पड़ेगा, यानी वनों के कटाव की जो स्थिति पर्वतीय क्षेत्रों में हिमाचल प्रदेश में बढ़ी है उसको घटाना पड़ेगा, क्योंकि वनों के माध्यम से मिट्टी और चट्टान बंधी रहती हैं, तो वो स्थितियां हमें बढ़ानी पड़ेंगी। साथ साथ अगर हम देखें सूखे की स्थितियां भी कहीं ना कहीं वनों का जो नुकसान है उससे जुड़ी हुई हैं, तो वह भी हमें एक तरह से लाभ की स्थिति हिमाचल प्रदेश में दिखेगी। हिमाचल प्रदेश के अलग-अलग जिलों के लिए संभावना मैट्रिक्स की जो स्थिति है वह प्रमुख रूप से अलग-अलग जिलों में विकास की जो एक तरह से स्थिति है या जो क्रम है या जो रफ्तार है उसको एक तरह से नियंत्रित करेगा और इस आधार पर प्राकृतिक आपदाओं का जो प्रभाव है उसको भी हम एक तरह से न्यूनतम करने की स्थिति में आ सकते हैं। आज के अगले आलेख को हम देखते हैं, warning level most effective in identifying harmful nutrients.
भारत में अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से अगर हम Food Safety and Standards Authority of India यानी FSSAI की बात करें तो उसके द्वारा प्रस्तावित ये था कि भारत में अलग अलग जो खाद्य पदार्थ हैं वहां पर एक तरह से जो फाइव स्टार रेटिंग है उसका सिद्धांत एक तरह से शुरू किया जाए। आप लोगों ने देखा होगा कि अलग अलग जो भी इलेक्ट्रॉनिक के उपकरण हैं, जैसे अगर हम फ्रिज की बात करें तो उस पर स्टार रेटिंग होती है कि जैसे दो स्टार है, थ्री स्टार है, फोर स्टार है, फाइव स्टार है। तो इस आधार पर अगर हम देखें तो वो कितना ऊर्जा में दक्ष है, कितना एनर्जी एफिशिएंट है, वो हमें पता चलता है। और इसी तरह से अगर हम देखें तो हमारे जो खाद्य पदार्थ हैं उन पर इस तरह से जो स्टार रेटिंग है उसके माध्यम से वह हमारे सेहत के लिए कितना अच्छा है या नहीं अच्छा है वह निर्धारण भी किया जा सकता है। तो FSSAI की तरफ से प्रयास था कि भारत में जो पैकेज्ड खाद्य पदार्थ हैं उन पर इस तरह से स्टार लेवल रेटिंग एक तरह से लगाई जाए। लेकिन यहाँ पर एक अध्ययन सामने आ रहा है और इस अध्ययन में यह कहा गया है कि ये जो फाइव स्टार रेटिंग है ये ज़्यादा प्रभावी नहीं है। प्रमुख रूप से ये कहा जा रहा है कि जो भी हमारे पैकेज्ड खाद्य पदार्थ हैं उन पर जो भी एक तरह से आप अलग अलग तरह के वार्निंग या चेतावनी देते हैं अलग अलग पोषक तत्वों के संदर्भ में, जैसे अगर हम ट्रांस फैट की बात करें कि कोई भी उत्पाद है उसमें ट्रांस फैट कितना है, तो उस आधार पर हमें मालूम है ये हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ऐसे उत्पाद हम उपयोग नहीं करेंगे। तो इस तरह के जो लेबल लगे होते हैं चेतावनी वाले, ये ज़्यादा कारगर हैं बजाय इसके स्टार रेटिंग की अगर हम बात करें तो। इसीलिए स्टार रेटिंग जैसा सिद्धांत बहुत सफल नहीं हो पाएंगे, ऐसा आलेख में कहा जा रहा है। प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो जो भी चेतावनी के अलग अलग लेबल उत्पादक पदार्थों पर लगाए जाते हैं उनमें उच्च चीनी, संतृप्त वसा या सोडियम की स्थिति बताई जाती है और उस आधार पर हम उसको उपयोग करते हैं या नहीं करते हैं। लेकिन जब हम हेल्थ स्टार रेटिंग की बात करते हैं तो इस आधार पर माना जा रहा है कि यह उतना प्रभावी नहीं हो पाएगा जैसा अध्ययन बता रहा है। इस अध्ययन में अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से पांच अलग अलग प्रकार के जो भी लेबल लगाए जाते हैं उनके बारे में बात की गई है और इसको हम बोलते हैं front of package labelling FOPL, यानी प्रमुख रूप से फ्रंट का जो हमारा एक तरह से पैकेज का आगे का भाग होता है उसमें क्या लेबल लगाया जाए। क्योंकि सामान्य तौर पर आप देखें पैकेज का जो पिछला भाग होता है वहां पर जो भी पोषण है उसके संदर्भ में सूचनाएं दी होती हैं, कितना इसमें सॉल्ट का हिस्सा है या शुगर का भाग है, ट्रांस फैट है, वो दिया होता है। लेकिन हम फ्रंट की बात कर रहे हैं, यानी आगे जो पैकेट का हिस्सा है वहां पर लेबल किस रूप में लगाया जाए। तो यहां पर आप देखें प्रमुख रूप से पांच अलग अलग तरीके अपनाए जाते हैं और ये पांचों तरीके आप देखें यहां पर आपको तस्वीर में दिए गए हैं। पहले अगर हम तरीके की बात करें तो बार कोड के रूप में रहता है, लेकिन इसको आसानी से समझ पाना और यहाँ से जो भी एक तरह से जानकारी है वो सही से पता कर पाना उतना आसान नहीं है, क्योंकि फिर आपको बार कोड की रीडिंग एक तरह से पता होनी चाहिए। तो ये उतना कह सकते हैं सफल रूप में नहीं है। दूसरे की अगर हम बात करें तो आप प्रमुख रूप से यहाँ पर दे सकते हैं, जहां पर आप अलग-अलग जो पोषक तत्व हैं उनके बारे में सूचना यहाँ पर दे रहे हैं, लेकिन यह एक तरह से पिछले भाग में है, इसको फ्रंट में लाने की आवश्यकता है जिससे कि ज़्यादा इसका उपयोग हो पाए।
इसी के साथ साथ आप देखें ट्रैफिक लाइट का सिद्धांत अपनाया जाता है। जैसे अगर हम देखें जब यहाँ पर हम हरे रंग की बात करते हैं तो ये स्थिति एक तरह से कम दिखाती है, जब अंबर की बात करते हैं तो ये थोड़ा मध्यम है और लाल का मतलब है ये उच्च स्तर है। तो इस रूप में आपको जानकारी मिलती है। और आप देखें यूके, इक्वाडोर, ईरान, श्रीलंका प्रमुख रूप से यहाँ पर इसका उपयोग करते हैं। इसी के साथ साथ देखें जब हम फाइव स्टार रेटिंग की बात करते हैं, जैसे यहाँ पर साढ़े तीन स्टार दिए गए हैं, तो ये अलग अलग जगह पर एक तरह से खाद्य पदार्थ स्वास्थ्य के लिए लाभदायक हैं या नहीं है उसको बताते हैं। और यहाँ पर आप देखें न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया में, बेल्जियम, लग्जमबर्ग में प्रमुख रूप से इसको उपयोग किया जाता है। तीसरे अगर हम यहाँ पर अलग अलग लेबल की बात करें जो खाद्य पदार्थों के पैकेट पर लगते हैं, उनमें अगर हम देखें तो शुगर, जो भी हमारे सैचुरेटेड फैटी एसिड हैं या टोटल जो फैट है उसके संदर्भ में सूचना रहती है और ये मलेशिया, थाईलैंड में प्रमुख रूप से उपयोग किया जाता है। अगर हम यहाँ पर चौथे लेवल की बात करें तो इसमें आप देखें एक तरह से अष्टकोण बने हुए हैं। तो ये जो ऑक्टागन बना हुआ है ये दिखा रहा है कि जो भी ऑक्टागन किसी भी क्षेत्र के लिए बना है, जैसे मान लीजिए शुगर के लिए, तो यह खतरनाक स्थिति में है। इसी के साथ साथ आप देखें कुछ यहाँ पर सिंबल या सूचक भी उपयोग किए जाते हैं। तो ये प्रमुख रूप से चिली और इसराइल में उपयोग किया जाता है। तो अध्ययन के माध्यम से ये कहा गया है कि ये जो हम फाइव स्टार रेटिंग की बात कर रहे हैं खाद्य पदार्थों को लेकर, इसे लागू करने से पहले हमें विशेष रूप में अध्ययन करने की आवश्यकता है कि कौन सा तंत्र सफल रूप में भारत में खाद्य पदार्थों में स्वास्थ्य संबंधी जो सूचनाएं दी जाती हैं उनमें एक तरह से लागू करना है। आज के अगले आलेख को हम देखते हैं, people more aware approach courts to settle disputes. यहाँ पर अगर हम देखें तो विधि मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा यह कहा गया है कि जैसे जैसे लोगों में एक तरह से जागरूकता बढ़ी है, वो ज्यादा से ज्यादा न्यायालय के पास पहुंचकर अपनी समस्याओं के समाधान प्राप्त कर रहे हैं। प्रमुख रूप से उनका यह कहना है कि जो भी न्यायालय में लंबित मामले हैं उनकी स्थितियों को कम करने का प्रयास करना होगा। आंकड़े अगर आप देखें तो सुप्रीम कोर्ट में लगभग आप देखें सत्तर हजार छह सौ बत्तीस लंबित मामले हैं। अगर हम भारत में 25 अलग अलग उच्च न्यायालय में देखें तो अट्ठावन दशमलव आठ लाख मामले हैं और जिला अदालतों में लगभग चार दशमलव एक शून्य करोड़ मामले हैं। तो ये जो लंबित मामले हैं इनको हल करने की प्रक्रिया क्या हो सकती है, तो इसके लिए अगर हम उपाय की स्थिति देखें तो प्रमुख रूप से अगर हम विधि मंत्रालय की बात करें तो उनके द्वारा प्रस्ताव दिया जा रहा है कि कुछ ऐसे सुझाव है जिनको लागू किया जा सकता है। जैसे अगर कोई मामला 30 साल पुराना है तो उसे 2025 तक कैसे भी करके निपटाया जाए। अगर 20 से 30 साल पुराना है तो 2028 तक, 10 से 20 साल है तो 2033 तक पूरा किया जाए और केवल 5 साल पुराना है तो 2047 तक इसको एक तरह से समाप्त किया जाए। इससे होगा ये कि लंबित मामलों की स्थिति को हम तेजी से कम कर सकते हैं। और कहा यह जा रहा है कि अगर ये प्रक्रिया लागू की जाए तो 2030 तक लंबित मामलों में 60% की कमी आ जाएगी और इसके परिणाम स्वरूप दो तक लंबित मामलों में 90% की कमी की योजना एक तरह से बनाई जा सकती है। आप ध्यान रखें दो भारत की आज़ादी का सौवां वर्ष है, तो उस रूप में ये स्थितियां हम कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम गुजरात और पंजाब का एक मॉडल देखें, जहां पर उच्च न्यायालय के द्वारा सुबह और शाम अदालतें लगाई जाती हैं, जिससे कि जो भी हमारे लंबित मामले हैं उनमें चरणबद्ध रूप में कमी लाई जा सके, तो ये स्थिति भी एक तरह से अपनाई जा सकती है। इसी के साथ साथ राज्य सरकारों को अपने अपने जो उच्च न्यायालय हैं वहां पर समन्वय के लिए अदालत प्रबंधक को एक तरह से अलग रूप में नियुक्त करने की आवश्यकता है। अगर किसी भी उच्च न्यायालय में अदालत प्रबंधन नियुक्त किया जाता है तो आप देखें जो भी गैर न्यायिक प्रशासनिक कार्य होते हैं वो इसको दिए जा सकते हैं, और इस आधार पर आप देखें तो जो न्यायिक अधिकारी है वो निर्णय करने की प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित कर सकता है, क्योंकि गैर न्यायिक जो कार्य होते हैं उनमें भी कहीं ना कहीं न्यायिक अधिकारियों का बहुत समय जाता है। तो अगर ऐसी प्रक्रिया की जाए, ऐसा विशेष प्रबंध किया जाए कि अदालत प्रबंधन की स्थितियों के लिए अलग व्यक्तियों को नियुक्त किया जाए, तो यह भी लंबित मामलों की स्थिति को घटा सकता है। अनावश्यक स्थगन को कम करने के लिए आभासी यानी वर्चुअल सुनवाई की अनुमति दी जानी चाहिए। मान लीजिए ए और बी के बीच में कोई विवाद कोर्ट में गया है, अब मान लीजिए बी के द्वारा किसी भी कारण से अनुपस्थिति दर्ज कराई जाती है, अगर आप वर्चुअल रूप में सुनवाई की स्थिति यहाँ पर करते हैं तो अगर व्यक्ति अनुपस्थित भी है तो वर्चुअल रूप में वह भाग ले सकता है। तो यह एक तरह से कोर्ट में केस के स्थगन की स्थितियों को कम करेगा, मामले लंबित होने की स्थितियां हल हो सकती हैं। इसी के साथ साथ हमारे सुप्रीम कोर्ट और अलग-अलग जो उच्च न्यायालय हैं उनके द्वारा दीवानी और आपराधिक जो मामले हैं उनको निपटने में या उनका पूर्ण रूप में निस्तारण करने में औसत कितना समय लगता है वो अपनी अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर बता दें, जिससे कि जो भी इस तरह के मामले हैं उनको समय सीमा के अंदर पूरा किया जा सके। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जा सकता है। जैसे अदालत में जो भी केस का फ्लो है यानी किस रूप में मामला आगे बढ़ रहा है, इसके संदर्भ में सारी जानकारी उसको ऑनलाइन रूप में दर्ज किया जा सकता है। इसी के साथ साथ सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करके हम स्वचालित या रैंडम रूप में आप देखें मामलों का जो आवंटन है अलग-अलग न्यायाधीश को जो करना है वो प्रक्रिया कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो ई फाइलिंग और लंबित मामलों को कम करने के लिए जो सम्मन दिए जाते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक रूप में दिए जाएं। तो केसों की फाइलिंग जो एक तरह से कागजी दस्तावेज में की जाती है उसको इलेक्ट्रॉनिक रूप में और सम्मन की प्रक्रिया इसको भी एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक रूप में किया जाए। इसी के साथ साथ अगर हम अल्टरनेट डिस्प्यूट सेटलमेंट की बात करें यानी जिसको हम बोलते हैं वैकल्पिक विवाद निवारण, और इसमें अगर हम देखें तो मध्यस्थता का प्रमुख रूप से एक तरह से उपयोग किया जा सकता है जिसको हम मीडिएशन बोलते हैं। तो मीडिएशन की जो स्थिति मध्यस्थता की है वो बढ़ाकर भी हम कोर्ट में केस जाए उसके पहले ही दो पक्षों के बीच में बातचीत के माध्यम से मामले को निपटा सकते हैं। आप देखें कोर्ट केस में माना जाता है कि आधे से ज़्यादा जो मामले हैं वो जमीन के विवाद के संदर्भ में हैं, तो उन प्रक्रियाओं में मध्यस्थता को काफी हद तक आगे बढ़ाया जा सकता है। तो ये कुछ उपाय हैं जो लंबित मामलों को कम करने की प्रक्रियाएं कर सकता है। आज के अपने अंतिम आलेख को देखते हैं और यह मद्रास उच्च न्यायालय के एक निर्णय के संदर्भ में है। मद्रास उच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में स्पष्ट रूप से कहा है कि जब हम फेडरलिज्म की बात करते हैं, जब हम संघवाद की बात करते हैं, तो संघवाद का जो एक तरह से अर्थ है वह प्रमुख रूप से बेसिक स्ट्रक्चर हमारे संविधान के साथ में जो जुड़ा हुआ है उससे जुड़ा हुआ है। यानी हम बेसिक स्ट्रक्चर का जो भाग है उसके साथ में संघवाद की स्थिति को जोड़ते हैं और यह एक तरह से हमारी न्यायपालिका पर भी लागू होता है। यानी किसी भी अगर हम उच्च न्यायालय की बात करें जो एक राज्य से संबंधित है, वह एक तरह से अपनी शक्ति का उपयोग करके सामान्य स्थितियों में किसी दूसरे राज्य के जो उच्च न्यायालय है उसकी शक्तियों को एक तरह से अधिग्रहित नहीं कर सकता है। मद्रास हाईकोर्ट के द्वारा निर्णय में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अगर कर्नाटक का कोई मेडिकल कॉलेज है और वह चेन्नई में किसी भी मान लीजिए संस्थान के साथ में डीम्ड यूनिवर्सिटी के रूप में जुड़ना चाहता है, तो उसके संदर्भ में अगर विवाद है तो जो निर्णय है वो कर्नाटक उच्च न्यायालय के द्वारा दिया जाएगा। तो इस रूप में अगर हम देखें तो संघवाद की जो स्थिति है उसको मद्रास उच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया है और कहा है कि यह हमारे संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर का भाग है और इसमें न्यायपालिका भी एक तरह से आती है। आज की चर्चा के आधार पर हम मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न, शरणार्थियों के संदर्भ में भारत में कानूनी स्थिति को बताते हुए रोहिंग्या शरणार्थियों के लिए प्रक्रिया को अपनाने में कौन-कौन सी सावधानी बरतने की आवश्यकता है, चर्चा करें। डेढ़ सौ शब्द, दस अंकों का प्रश्न है। भूमिका, शरणार्थियों के संदर्भ में भारत संयुक्त राष्ट्र की प्रक्रिया नहीं अपनाता है, ये आप बता सकते हैं। मुख्य भाग में शरणार्थियों के संदर्भ में भारत में लागू प्रक्रियाएं बताएं, रोहिंग्या समस्या को बताएं और रोहिंग्या शरणार्थियों की समस्या हल में जो सावधानी जिसके संदर्भ में गृह मंत्रालय ने राज्यों को नोटिस दिया है वो आप यहाँ पर चर्चा कर सकते हैं। निष्कर्ष में आप बताएंगे शरणार्थियों के संदर्भ में भारत को मानवीय पक्ष के साथ साथ सुरक्षा कारकों को भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। दूसरा प्रश्न हम देखते हैं, भारत में न्यायालयों में लंबित मामलों को सीमित करने के लिए विभिन्न उपायों की एक रूपरेखा को बताएं। डेढ़ सौ शब्द, दस अंकों का प्रश्न। भूमिका, भारत में न्यायालयों में लंबित मामलों के संबंध में तथ्यों को बताएं, जो हमने आपको आंकड़ा बताया था वो आप बता सकते हैं। मुख्य भाग में विभिन्न उपायों को बताएं, विवाद का वैकल्पिक समाधान संबंधी उपाय भी आप बताएं जो मध्यस्थता से जुड़ा हुआ है। निष्कर्ष हम देखते हैं, न्याय में देरी न्याय से वंचित होने के समान है, यानी डिले इन जस्टिस, जस्टिस डिनाइड। तो इस रूप में आप देखें लंबित मामलों की स्थितियों को सीमित करना न्यायिक प्रक्रिया को सही रूप में स्थापित करेगा। यह हमारा 21 अगस्त 2022 का समाचार विश्लेषण है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S exam prep IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।